Hello class 7. Today we are going to study in your civics chapter number 7 Understanding Advertising. बच्चों इस चैप्टर में हम लोग Advertisement के बारे में पढ़ेंगे कि Advertisement कैसे बनते हैं, क्यों बनाए जाते हैं, उनका उनके पीछे गवर्नमेंट का या किसी और व्यक्ति का जो बनाने वाले का है वो क्या एम होता है, ब्रांड्स वगैरह क्या होते हैं, ब्रांडिंग कैसे की जाती है और किस तरीके से Advertisement के लिए डिफरेंट टाइप की कंपनीज उसमें एंगेज होती हैं, Advertisement हमारे लिए कैसे यूज़फुल हैं और किस तरीके से अनयूज़फुल हैं कंपनी के लिए भी और हमारे लिए भी। Okay, so let we start. पहला है building brands and brand values. Brands means advertising is all about building brands. Advertisement क्यों किया जाता है? ताकि वो लोग ब्रांड बना सकें। किसी भी वस्तु को, किसी भी सामान को अगर ब्रांड में कन्वर्ट करना है तो वो Advertisement करते हैं। At a very basic level branding means stamping a product with a particular name और साइन। यानी कि ब्रांड का मतलब होता है कि किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर कोई स्टैम्प लगाना और उस पर्टिकुलर नेम से या साइन और सिंबल से उसको शो करना ताकि उसकी क्वालिटी को और अच्छी तरीके से प्रेजेंटेशन प्रेजेंट किया जा सके, उसको बोलते हैं एडवर्टाइजिंग। और इसको मार्केट में डिफरेंट टाइप से लॉन्च किया जाता है जिससे कि मार्केट में इस इस प्रोडक्ट की पर्टिकुलर वैल्यू बढ़ सके। और पर्टिकुलर स्पेसिफिक नेम से हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी थिंग्स होती हैं जो बिल्कुल सिंपल होती हैं, लेकिन उनको हम लोग ब्रांड के नाम से यूजुअली देखते हैं। जैसे कि बच्चों हमने देखा है कि मार्केट में देखिए हम हमारे पास जैसे एक आटा होता है। आटा क्या होता है कि वो हमारे पास खेतों में उगता है, वीट जो उससे हम लोग जनरली कोई भी सिंपल आटा जैसे पीस करके तैयार कर लेते हैं चक्की में और उसको खाने के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन क्या होता है कि देखिए आप लोग देखा होगा कि और भी लोग हमारे अलावा जैसे किराना स्टोर वाले, जो जनरल स्टोर के लोग होते हैं और जो डेली यूजेस का सामान बेचते हैं, जैसे ग्रॉसरी ग्रॉसरीज डेली ग्रॉसरीज जहाँ बिकती हैं वहाँ पे आटा भी बिकता है। उसके कई कई पर्टिकुलर नेम है, जैसे कि शक्ति भोग आटा, आशा भोग आटा। तो अब आपने देखा कि शक्ति भोग आटा जो है वो बाकायदा उसका Advertisement कंपनीज करती हैं, जिसमें डिफरेंट टाइप के, यहाँ तक कि अमिताभ बच्चन जैसे बड़े बड़े आर्टिस्ट भी उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, उसका ऐड देते हैं, और भी कई सारे आर्टिस्ट उसका ऐड देते हैं। तो इसका मतलब है कि कई सारे एक्टर्स भी उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं Advertisement करने में। उससे क्या होता है कि वो शक्ति भोग आटा जो है वो बाकायदा शक्ति भोग के नाम से एक फेमस ब्रांड हो गया है। उसकी क्वालिटी दिखाएंगे, डिफरेंट टाइप का ऐड देके उसमें बहुत लोगों को इंगेज करके उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू को बढ़ा के दिखाते हैं। तो इसका मतलब है कि चीज़ तो वही है, खाली उसकी क्वालिटी को शो करना, रिप्रेजेंट करना बड़े अट्रैक्टिव वे में, वो कहलाता है Advertisement. उससे क्या होता है, उससे फ़ायदा ये होता है कि वो एक शक्ति भोग नाम का ब्रांड या एक टॉप टेस्ट दाल का ब्रांड या टॉप अचार का ब्रांड, मतलब किसी भी कंपनी का जो ब्रांड होता है वो उस कंपनी के लिए एक रेपुटेशन शो करता है कि हाँ ये कंपनी बहुत हाईली रेपुटेड है, इसका सामान बहुत क्वालिटी प्रोडक्ट शो करता है और उसमें आपको इफेक्टिव कॉस्ट प्राइस में आपको एक अच्छी क्वालिटी मिल सकती है।
अब आता है कि जो कंज्यूमर है वो जनरली बहुत सारी चीज़ों को देख करके मार्केट में कंफ्यूज हो जाता है। तो जब भी वो ब्रांड की बात करते हैं, अगर वो किसी ब्रांड को देखता है तो सबसे पहले ब्रांड की तरफ अट्रैक्ट होता है और वो ये सोचता है कि नहीं, सबसे अच्छी चीज़ अगर हमें मिलेगी तो उस ब्रांड के नाम पर मिलेगी, और ब्रांड से ही वो इमोशनली भी अटैच्ड होता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ब्रांड की बहुत काफ़ी वैल्यू है। Values such as treating our guest well as making sure our children get nutritious food are used by brand to create brand values. यानी कि हम लोग क्या करते हैं जनरली जीवन में, हमारे माँ बाप भी क्या करते हैं कि वैल्यूज़ वगैरह को ग्रेट ऐड करने के लिए जो भी हमारे जैसे जनरली यूज़ होता है पूरे सभी घरों में, तो वो लोग क्या करते हैं, जैसे कि हमारे गेस्ट वगैरह को अच्छा सामान खिलाने के लिए या मान लीजिए हमें खिलाने के लिए, वो लोग ये श्योर करते हैं हमारे माँ बाप भी कि कोई न्यूट्रिशियस फूड हो, और वो न्यूट्रिशियस फूड तभी तब मानेंगे जब वो किसी ब्रांड से जुड़ा होगा। तो यानी कि ब्रांड की वैल्यू बहुत हायर होती है। अब आता है ब्रांड वैल्यूज़ और सोशल वैल्यूज़। Advertisement से क्या होता है, कोई भी कंपनी जो है वो सोशल और कल्चरल लाइफ जो हमारी आजकल की है उसको ऐड कर लेती है उस प्रोडक्ट के साथ में। और ब्रांड प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो उससे माइंड में इंसान के ये आ जाता है कि हाँ, वो ज़्यादा जज नहीं करता उस चीज़ को, वो सोचता है कि नहीं, अगर इस पर इस चीज़ का ब्रांड लगा है इस कंपनी का, इसका मतलब है ये चीज़ अच्छी ही होगी, वो परफेक्ट होगी, और इस वजह से वो अपनी डेली लाइफ में उसको यूज़ करने के लिए तैयार हो जाता है। आपने बहुत सारे देखिए ऐड देखे हैं, देखिए कितने बड़े बड़े होर्डिंग लगे हैं जिनमें से कई सारे एड्स दिखाए गए हैं हर एक कंपनी के। हम्म, तो ये क्या शो कर रहा है, ये सब ब्रांड शो कर रहा है। अब आ रहा है कि ब्रांड के बाद हम लोग बात करेंगे कि जैसे आपने देखा होगा कि आ, हमारे यहाँ घरों में मम्मी पापा, बच्चे और दादा दादी, ये सारे ही लोग ब्रांड से इमोशनली भी अटैच्ड होते हैं। जैसे जॉनसन एंड जॉनसन बेबी का सोप है, अगर जॉनसन एंड जॉनसन बेबी का सोप जो है वो छोटे बच्चे के लिए यूज़ किया जाएगा तो हम लोग समझते हैं नहीं, वो वाकई बहुत परफेक्टली तरीके से अच्छा होगा। यानी कि अगर किसी मम्मी को अगर छोटे बच्चे के लिए जॉनसन बेबी सोप नहीं मिला तो वो सोचती है कि अरे मेरे बच्चे को अच्छी जो है हेल्थ केयर नहीं मिल रही है, तो वो अपने घर में उससे इमोशनली अटैच्ड होती है और वो अपने बच्चे के लिए चाहती है कि उसको वही कंपनी का सोप दिया जाए, उसी कंपनी के शैम्पू वगैरह से उसके बच्चे को वॉश कराया जाए। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि वो मदर अपने बच्चे की एक हेल्थ केयर के प्रति जो है वो सजग है। यानी कि mothers who can not afford this soap might begin to feel that they are not giving their children the best care. मतलब अगर मम्मी को वो चीज़ नहीं मिलेगी तो मम्मी सोचती है कि मेरे बच्चे को वो मैंने अच्छी बेस्ट केयर नहीं दी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग कहीं ना कहीं पर्सनली इन प्रोडक्ट से अटैच्ड हैं और Advertisement जो है वो हमारी डेली लाइफ को भी इन्फ्लुएंस करता है और पर्सनल की जो पर्सनल लाइफ है उसको भी इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो कई सारे cricketers, heroes, several companies, film stars वगैरह सभी इन एडवर्टाइजमेंट्स के थ्रू पैसा कमाते हैं। अच्छे खासे अच्छे अच्छा खासे कंपनियां जो हैं इनको पैसा देती हैं कि ताकि उनका प्रोडक्ट्स बढ़ सके और हमारी लाइफ स्टाइल का की इमेज भी इन्हीं प्रोडक्ट से चेंज होती है। हम Advertisement करके, जैसे हम इन एडवर्टाइजिंग, जैसे कोई मान लीजिए हमारे घर में कोई बड़ा ब्रांड वैल्यू का कोई प्रोडक्ट है।
या बहुत अच्छी मोटरसाइकिल है किसी बहुत बड़ी ब्रांडेड कंपनी की, तो फिर माना जाता है कि हाँ ये इंसान बड़ा रेपुटेड है, इस समाज में इसकी बड़ी हाई सोसाइटी है, अच्छा लाइफ स्टाइल जीता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ब्रांड जो है हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। अब आता है कि Advertisement ये बनते कैसे हैं। Advertisement बनने के लिए क्या होता है, देखिए बहुत सारी कंपनियाँ होती हैं। ये एक जैसे लविंग सोप मान लीजिए कोई एक लविंग सोप तैयार करना है, तो यहाँ पर कंपनी क्या करेगी, अपने यहाँ एक मीटिंग अरेंज करेगी और वो सोचेगी कि इसको कैसे मार्केट में लॉन्च किया जाए और किस तरीके से रातों रात इसकी सेल को बढ़ाया जाए। उसके लिए लोग क्या करते हैं, फर्दर मीटिंग बुलाते हैं। मीटिंग बुलाने के बाद में वो कहते हैं कि चलिए हम इसमें इसकी Advertisement करने के लिए कंपनी को वहाँ जैसे कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है कि हाँ आप इसमें फला फिल्म स्टार को ले लीजिए या फला आर्टिस्ट को ले लीजिए, और एक हाईली ब्रांडेड रेपुटेड आर्टिस्ट को लेंगे तो उसमें जो है वो बाकायदा इसमें इमोशनल अटैचमेंट भर देंगे। जैसे सोप का अटैचमेंट है तो उसके लिए उन्होंने कहा कि ठीक है हम मदर से, मदर के केयर से जोड़ेंगे उस चीज़ को, है ना। तो इस तरीके से इन्होंने ये जो पूरी कहानी बना रखी है और ये बताती है कि कंपनी में किस तरीके से जो है पूरा एक गोरख धंधा चलता है, जिससे कि जिससे कि किसी भी चीज़ का Advertisement जो चलता है उससे हम किसी भी चीज़ को फेमस कर सकते हैं। अब बच्चों आता है कि आप, ये आप एक छोटी सी स्टोरी है जो आपने बुक में पढ़ लीजिएगा। अगर बुक में पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि किस तरीके से जो है एक रातों रात एक कंपनी ने एक सोप को लॉन्च किया और उसको मदर केयर के नाम से उसको मदर के इमोशनल इमोशन से जोड़ दिया और बच्चे और मम्मी दोनों ही घर में रह करके इस मदर केयरिंग सोप के बारे में सोचते हैं और बेबी केयरिंग सोप के बारे में सोचते हैं और धीरे धीरे रातों रात इन कंपनियों ने इसके बहुत फ़ायदा कमाया। ये आप पढ़िएगा, इससे आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। अब अब मैं आती हूँ एडवर्टाइजिंग एंड डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी में Advertisement का बहुत बड़ा रोल है। क्यों? क्योंकि हम लोग सभी जो है ब्रांडेड कंपनियों के प्रोडक्ट्स को लाना पसंद करते हैं और जो ये कंपनियाँ जो Advertisement करती हैं बहुत सारा पैसा लगाती है। मीडिया भी बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत पैसे लेता है इनके लिए, तभी ये इन प्रोडक्ट्स के जो दाम है थोड़े वो हाई होते हैं, मार्केट वैल्यू उनकी ज़्यादा होती है। और कई सारे न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, नेशनल न्यूज़पेपर में आपने देखा होगा कि जो पर्सन जब पापड़, पिकल, स्वीट, जैम्स वगैरह बेचते हैं, उनके सबके जो है फैशनेबल और ब्रांडेड प्रोडक्ट्स जो है वो मार्केट में बिकते हैं, तो वो रातों रात उनकी चीज़ें बहुत फेमस हो जाती हैं। और अगर मान लीजिए किसी का ब्रांड नहीं फेमस और वो चीज़ तो बहुत अच्छी है, बट क्या है कि अगर उसका ब्रांड नहीं है तो इसका मतलब है उस चीज़ पर बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है बाज़ार का, और वहाँ पे बाज़ार पे वो चीज़ उतनी सेल आउट नहीं होती। वो लोकल कंपनी के नाम से लोग बेचते हैं उसको, लोकल कंपनी के नाम से ख़रीदी जाती है, जिसमें सोचते हैं कि नहीं ये तो कम पैसे की है तो अच्छी नहीं होगी, और ये इसका ब्रांड, इसका Advertisement टीवी में नहीं आता तो ये अच्छी नहीं होगी। तो ये ऐसा विचार हमारे मन में बन जाता है बार बार। इसीलिए Advertisement करने से जो पर्सन है वो उससे इमोशनली अटैच भी होता है और पर्सन फील करता है कि अगर अच्छी ब्रांड क्रेडिट कंपनी नहीं है, जिसका टीवी में ऐड नहीं आता, जिसे दुनिया जानती नहीं है, तो वो बैड फीलिंग करता है उसके साथ में। तो इसका मतलब है हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा अफेक्टेड करते हैं ये ब्रांड्स।
अब सारी बात अगर हम आप ये जान गए हैं कि ब्रांड जो है हमारी लाइफ को किस तरह अफेक्टेड करते हैं, तो हमें अपनी चीज़ों को ये ध्यान कर देना चाहिए कि क्या इसकी क्वालिटी वाकई बहुत अच्छी है, चाहे वो भले ही उसका ऐड, ऐड दिया हो गया हो या ना दिया हो। हमें ऐड पे नहीं जाना चाहिए, हमको सिर्फ ये देखना चाहिए कि वो कम, जो कंपनी या कोई भी चीज़ जो हम अपने सामान घर में ला रहे हैं वो वाकई अच्छी है भी या नहीं। क्या ऐसा तो नहीं खाली उसका ऐड दिया जा रहा है और ऐड में बहुत कुछ झूठ भी बोला जाता है बच्चों, तो ऐसा तो नहीं कि ऐड में खाली झूठ बोल दिया गया और आप उस ऐड के नाम से उस चीज़ को ला रहे हैं और उससे हमारी लाइफ बहुत अफेक्टेड होती है। तो स्मार्ट, सक्सेसफुल और ब्यूटीफुल होने के लिए हमेशा ज़रूरी है कि हम डेमोक्रेटिक सोसाइटी में वो चीज़ लाएँ जो हमारे चीज़ हमारी लाइफ को अफेक्ट करे और वो अच्छी हेल्थ केयर हमको प्रोवाइड कराए, ना कि हम ब्रांड्स पे जाएँ। ओके, तो सो प्लीज़ ये आप देखिए, इसको ध्यान दीजिएगा अपने लिए और अपने लोगों में अवेयर अवेयरनेस फैलाइए कि ब्रांड पे ही खाली नहीं जाना है, Advertisement पे ही नहीं जाना है, बल्कि Advertisement को क्रिटिकली अंडरस्टैंड करना भी सीखिए कि वाकई Advertisement जो दिया जा रहा है इस कंपनी के, इस प्रोडक्ट के बारे में वो सही है या गलत है। तो अब ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है बच्चों। I hope that you will well understand with my talk and with my lessons from this video, and till my next video, till then goodbye. Please subscribe my channel and share my videos too. Okay, bye bye.